दोस्तों स्वागत आपका हमारे यूट्यूब चैनल डिली न्यूस अड़ापर और दोस्तों IPL 2020 के शुरू होने में अभी काफी जादा समय जो है बचा हुआ है आपर दोस्तों आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सबकी फेवरेट चैनने सूपर किंग्स के बारे में और दोस्तों IPL 2020 को लेकर क्या कुछ बदलाब चैनने सूपर किंग्स के स्कौर्ड में हो सकता है और किन प्लेयर को CS के रिटेन करेगी और किस प्लेयर का के इंसाइड और आउटसाइड गपरों के लिए सब्सक्राइब करें डियेने न्यूज चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं तो दोस्तों शुरूबात करते हैं IPL 2019 के आउक्षन से दो दोस्तों आपको बताते कि IPL 2019 के आउक्षन में चैनल जूबर किंग्स ने टोटल दो प्लेयर को खरीदा था जिसमें मोहिच शर्मा और आर गायकवाड शामिल थे और दोस्तों IPL 2019 में 25 प्लेयर की बैंच स्ट्रेंथ जो थी वो CSK के पास मौजूद थी और दोस्तों IPL 2020 के आउक्षन से पहले भी CSK के पास वही बैंच स्ट्रेंथ मौजूद है जहांपर दोस्तों इस समय CSK के परस में तीम दश्मेल अफ़ दो करोन रुपए बचे हुए हैं और IPL 2020 के आउक्षन में CSK कुछ खिलाडियों को ज़रूर रिलीस करने वली है हला कि दोस्तों ये लिस्ट जो है वो काफी कम भी हो सकती है क्योंकि दोस्तों CSK के टीम में ऐसा कोई भी खिलाडी नहीं है जो की बेकार हो तो हो सकता है कि CSK केवल एक या दो प्लेयर्स को ही रिलीस करें और इसके वज़े ये भी है कि CSK जो है वो IPL के इत्यास की सबसे सफल टीमों में से दूसरी सबसे सफल टीम है और इसी वज़े से प्लेयर्स के रिलीस होने के चांसे बहुत कम है फिर भी दोस्तो आई पील 2020 के आउक्शन से पहले किन खिलाडियों को CSK रिलीस करने वाली है इसी के बारे हम इस वीडियो में पात करने वाले हैं तो दोस्तो आपको बता दें कि CSK की टीम जो है वो आई पील की सबसे सफ़ल टीम है जहां पर इस टीम ने अब तक के 12 एडिशन में से 3 एडिशन अपने नाम की और दोस्तो ये 3 एडिशन CSK ने महेंदर सिंग धोनी की गत्बान नी जीते हैं और दोस्तो इसके कारन की अगर बात करें तो वो है इस टीम में MS जोनी का खतरनाग दिमाग दोस्ता है MS जोनी हारे हुए मैच को भी पलटने का दम रखते हैं और इसी वज़े से बड़े नामों के ना होते हुए भी ये टीम जो हारे बार फाइनल में पहुँची जाती है तो दोस्तो बात करें रिलीस फ्लेयर्स की लिस्ट की तो दोस्तो सबसे पहला नाम इस लिस्ट में आता है अमबाती राइडू का दरसल दोस्तो आपको बता देगी वैंड시고 ने मौका नहीं विलने से दुकी होकर अमबाती राइडू ने अपने रिटार्मेंट की अनौसमेंट कर दी थी और विदेशी T20 लीग्स खेलने चले गए थे और दोस्तों जहां तक है IPL की तो उसमें BCCI का इंटरवेर रहता है तो SME BCCI जो है वो अब राइडू को IPL में खेलने की इजाज़त नहीं देगा और क्योंकि दोस्तों कोई भी भारते खेलाड़ी जो है वो बिना BCCI की इजाज़त के किसी और विदेश और किसी और देश में T20 लीग नहीं खेल सकता है तो इसी वज़े से CSK से अमबाती राइडू का बाहर होना कन्फरम है इसके लावा दोस्तों इस लिस्ट में दूसरा नाम हो सकता है इमरान ताहिर का दोस्तों इमरान ताहिर अब 40 साल से उपर गयो गए और अब उनके लिए और क्रिडिट खेलने का फैसला करना उनका नीजी फैसला होगा और दोस्तों अब ये इमरान ताहिर को देखना है कि वो अब और क्रिडिट खेल सकते हैं या नहीं और कितने वो फिट हैं जहां पर दोस्तों बात करें अगर आईपेल 2019 में उनके प्रदर्शन की तो दोस्तों इमरान ताहिर ने आईपेल 2019 में शानदार प्रदर्शन किया था और लीडिंग विकिट टेकर्स की लिस्ट में वो बाकी इंदवाजों से काफी आगे थे लेकिन दोस्तों हो सकता है कि एज की इश्यू को चलते हुए ताहिर इस बार का आईपेल जो हो नहीं केले इसी वज़े से उनको हमने इस लिस्ट में नमबर दो पर रखा है इसके बाद दोस्तों नमबर तीन पर नाम आता है हरवजन सिंग का दोस्तों यूँ तो CSK अपने अनुभव के लिए जानी जाती है जहां पर CSK की टीन है ऐसी है जिसमें काफी बड़े बड़े और अनुभवी खिलाडी मौजूद है लेकिन दोस्तों हरवजन सिंग की भी अब काफी एज हो गई है और ऐसे में वो क्रिकेट के दो पक्षों बैटिंग और फिल्डिंग में थोड़ा कमजोर नदर आने लगे है दोस्तों हो सकता है कि CSK की फ्रेंचाइजियों जो है वो इस बार हरवजन सिंग को रिलीस कर दे और कोई दूसरा ओफस्विनर की तलाश करे और हो सकता है कि CSK अपने पूराने ओफस्विनर गवी चंदरन अश्विन को किंग्स 11 पंजाब से ट्रेड कर दे तो दोस्तों द आप भी इस पर अपनी राइज जरूर दे और इसी के साथ इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं एक और नहीं वीडियो के साथ सब तक के लिए जहिन जय बारत